तो वहीं बात अब चौथी खबर की कर लेते हैं, जो कि लोकसभा चुनाव से जुड़ी हुई है। जहाँ लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, इंडिया गठबंधन में सीटों की शेयरिंग को लेकर बैठकों का दौर जारी है। इस बीच Uttar Pradesh में samajwadi party और बसपा के बीच सियासी नूरा कुश्ती चल रही है। दोनों की मुखिया एक दूसरे पर हमलावर हैं। ऐसे में समझते हैं कि आखिर हाल के दिनों में दोनों के बीच क्या विवाद हुआ।
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि क्या असर पड़ेगा सीट शेयरिंग को लेकर कांग्रेस और सपा दोनों ही अलग-अलग बैठक कर रही हैं। दोनों पार्टियां UP की लोकसभा सीटों को लेकर अपनी सियासी बिसात बिछाना शुरू कर चुकी है। इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर दिल्ली में सपा और आरएलडी के साथ बैठक की। इसके साथ ही राजधानी लखनऊ में सपा मुखिया AkhileshYadav की अगुवाई में आज पार्टी की अहम बैठक हुई। सपा में मौजूदा विधायकों और पूर्व विधायकों ने अपने अपने क्षेत्र के लोकसभा चुनाव के दावेदारों के नाम और चुनाव को लेकर अपने सुझाव बंद लिफाफे में अखिलेश को दिए हैं।
बता दें कि अखिलेश ने कहा है कि किसी का भगवान कोई भी हो, हमारा भगवान पीडीए है। सूत्रों की माने तो कांग्रेस ने ना इस बाबत अखिलेश से बात की है और ना ही कोई भरोसा दिया है। और तो और कल UP में कांग्रेस ने 80 लोकसभा सीटों पर अपने प्रभारियों की घोषणा भी कर दी है। सूत्रों की माने तो अखिलेश और उनकी कोर टीम का मानना है कि अंत समय में कांग्रेस कहीं कोई खेल ना कर दे। तो ऐसे में लोकसभा चुनाव में अपने मुख्य प्रत्याशी वाई वीआईपी सीटों पर होमवर्क करके लिस्ट फाइनल कर ली जाए, ताकि अंत में अगर कांग्रेस UP में बसपा के साथ कोई गठजोड़ कर ले, जिसकी आशंका कई बार अखिलेश जता भी चुके हैं। UP में सपा प्रमुख AkhileshYadav कांग्रेस को लगातार आंखें दिखा रहे हैं, तो वहीं देश की सबसे पुरानी पार्टी भी उन्हें काबू करने के लिए बैलेंस गेम खेलती नजर आ रही है। अखिलेश को काबू करने के लिए कांग्रेस अब मायावती कार्ड खेलती दिख रही है।
जी बिल्कुल, और सवाल ये भी है सौम्या की बसपा की इंडिया गठबंधन में एंट्री हो भी गई तो क्या बदलेगा? कहा जा रहा है कि इससे दो महत्वपूर्ण बदलाव होंगे। एक बदलाव ये होगा कि कांग्रेस और सपा पहले से ही इंडिया गठबंधन में है, ऐसे में बसपा के आने से सूबे की लोकसभा सीटों पर सीधे मुकाबले का असर बनेगा।
बताते चले कि दूसरा बदलाव सपा को प्रभावित करेगा। सपा प्रमुख अखिलेश गठबंधन में बसपा की एंट्री का लगातार विरोध कर रहे हैं और एग्जिट की धमकी दे चुके हैं। सपा प्रमुख अखिलेश ने मायावती की पार्टी के इंडिया गठबंधन में शामिल होने को लेकर एक सवाल पर चुनाव के बाद भरोसे की बात छेड़ दी, तो वहीं मायावती ने गेस्ट हाउस कांड का जिक्र करते हुए सपा पर पलटवार कर दिया। मायावती ने सपा से खतरा बताते हुए हमला बोला। पिछले कुछ दिनों में जिस तरीके से सपा और बसपा के बीच में तल्ख जुबानी देखी गई है, दोनों दलों का एक साथ एक गठबंधन में रहना जैसे असंभव लग रहा हो।
जी बिल्कुल, तो आपको बता दें कि लगातार सीट शेयरिंग को लेकर इंडिया गठबंधन में रोज नए, आपको बता दें नए किस्से सामने आ रहे हैं। सीट शेयरिंग में आए दिन हर राज्य में अलग-अलग तरह की प्रतिक्रिया सामने आ रही है हर पार्टी की।
तो बता दें कि इंडिया गठबंधन तो बन गया है, लेकिन अब इस, इस इंडिया गठबंधन को किस तरीके से चलाया जाएगा ये देखने वाली बात होगी। जहां बैठकों का सिलसिला जारी है, सीट शेयरिंग को लेकर के मनमुटाव देखा जा रहा है, वहीं सपा और बसपा की जो जंग है वो साफ तौर पर सोशल मीडिया पर भी देखी जा रही है।